Hey guys, welcome to Source Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं योजना, जो कि जनवरी मंथ की है 2023। तो लास्ट मंथ, लास्ट ईयर में हम लोग सारे मंथ्स की डिस्कस नहीं कर पाए थे, कुछ कुछ मंथ्स की स्किप हो गई थी। तो इस बार अभी हम लोग यहाँ पे हर एक मंथ की जो YOJANA MAGAZINE है उसे कंपलसरी एकदम से उसे डिस्कस करेंगे। तो इस बार की जो यहाँ पे टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, MILLETS है। देखिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही, बट इसके अलावा अगर आप देखोगे तो ये मैगजीन से आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है। न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलेगी MILLETS के बारे में, जो कि हमारे डे टू डे लाइफ में इसका जो रोल है। और हम लोग जब हेल्थ की बात करते हैं तो हेल्थ में अगर हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग MILLETS को इंक्लूड करते हैं तो उसका जो यहाँ पे रोल है और इम्पोर्टेंस है वो आपको यहाँ पे समझ में आएगा। हम लोग बात अभी MILLETS की इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इंटरनेशनल ईयर ऑफ MILLETS 2023 हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो इसलिए इससे रिलेटेड जो भी आर्टिकल्स है इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इंक्लूड किया गया है। अब चलिए स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि हम लोग इंटरनेशनल ईयर ऑफ MILLETS कह रहे हैं 2023, तो इसके पीछे क्या कारण है, क्यों कह रहे हैं। एंड then MILLETS जो कि हम लोग यहाँ पे हेल्दी फ्यूचर के बारे में बात करेंगे। और एंशिएंट ग्रेन्स है, ऐसा नहीं है कि MILLETS आपको पता है सबसे पुरानी ऐसी, अ, यहाँ पे आइटम है जिसको कि खाया जाता है, जो कि फूड ग्रेन्स आप लोग कह सकते हो, जो कि सबसे पुरानी है। तो इसका हम लोग एक कह सकते हैं कि कनेक्शन देखेंगे कि कहाँ से निकल कर आया और आज की डेट में हम लोग इसको कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट देते हैं। India's wealth millet for health, ठीक है, हेल्थ बेनिफिट्स इसकी बहुत ही ज़्यादा है। हम लोग देखेंगे लाइफ स्टाइल जो डिजीज़ आज के डेट में बढ़ते ही जा रहा है। आज के डेट में आप देखते हो कि हर एक सेकेंड या थर्ड जो घर है उसमें आप लोग को कहीं ना कहीं कैंसर पेशेंट देखने को मिलेंगे, एंड डायबिटिक, ब्लड प्रेशर और थायराइड, दीज आर कॉमन. तो ये सब कॉमन है तो क्यों कॉमन है और MILLETS का इससे क्या रिलेशन है। अगर हम लोग MILLETS को यहाँ पे इंक्लूड करते हैं अपने डाइट चार्ट में तो उससे क्या बेनिफिट होगा ये समझेंगे। राइट अप्रोच भी देखेंगे, मिलेट कल्टीवेशन देखेंगे कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में मिलेट की जो कल्टीवेशन है वो बहुत ज़्यादा होती है, तो कैसी होती है, किस तरीके से होती है, तो हर एक पॉइंट को हम लोग यहाँ पे समझेंगे। साथ ही हम लोग MILLETS for pregnant and lactating women के लिए देखेंगे कि कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। एंड स्टार्टअप्स देखेंगे कि मिलेट जो है वो स्टार्टअप्स के लिए कितना ज़्यादा पॉपुलर है और किस तरीके से ये आगे बढ़ रहा है। तो आप समझ सकते हो कि घूम फिर के पूरी तरीके से ओवरऑल जो हम लोग बात करने वाले हैं वो MILLETS के बारे में ही बात करने वाले हैं। So let's start with the first article और वो है इंटरनेशनल ईयर ऑफ MILLETS 2023। तो देखिए यहाँ पे हमारे मोदी जी इसको बहुत ही ज़्यादा प्रमोट किए हैं, ठीक है। और मोदी जी का कहना है कि आज की डेट में आप समझो कि जो टेबल्स पर और जो लैंड है इसमें डाइवर्सिटी की ज़रूरत है। अगर एग्रीकल्चर मोनोकल्चर हो जाएगा तो इससे हमारे हेल्थ पे इम्पैक्ट होगा और हमारे ज़मीन के हेल्थ पे भी इम्पैक्ट होगा। दोनों तरीके से बात किया जा रहा है, ठीक है। हेल्थ यानी कि हमारा शरीर और ज़मीन का भी हेल्थ के बारे में बात किया जा रहा है। MILLETS तो है एक गुड वे है जिससे कि हम लोग एग्रीकल्चर को और डाइटरी जो डाइवर्सिटी है उसको हम लोग और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं।
अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है कि MELLETS माइंडफुलनेस एक इंपॉर्टेंट पार्ट है मूवमेंट का। साथ ही आप देखो इंस्टीट्यूशन हो गया, इंडिविजुअल हो गया, इनमें भी MELLETS का अगर आप देखोगे कि इसको यूज़ करते हो, इट मीन्स कि अगर इसको कंज्यूम करते हो, खाते हो, तो इससे आपके बॉडी में और आपके लाइफ में किस तरीके से इसका इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। तो होल एंड सोल आप देखो कि यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा कहा गया कि इंटरनेशनल ईयर ऑफ MELLETS 2023 जो है ये एक मास मूवमेंट स्टार्ट होगा जिससे कि हम लोग आगे आने वाले फ्यूचर को सिक्योर, सस्टेनेबल एंड हेल्दी बना सकते हैं। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा डिक्लेयर किया गया है 2023, यानी कि जो साल हम लोग जीने वाले हैं उसको इंटरनेशनल ईयर ऑफ MELLETS कहा जा रहा है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, सबसे पहले आप समझो कि यहाँ पे यूनाइटेड नेशन के द्वारा अगर इसको कंसीडर किया गया है, डिक्लेयर किया गया है, तो इसके पीछे हमारे मोदी जी का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि इसको प्रमोट भी किया जा रहा था हमारे मोदी जी के द्वारा, तो इसलिए इसको कहा जा रहा है यहाँ पे। इसके अलावा आप देखो कि ये चीज़ें कही जा रही है कि MELLETS जो है इसकी प्रोडक्शन मोर देन 170 लाख, 170 लाख टन्स तक होती है, जो कि मोर देन 80% मिलेट प्रोडक्शंस होता है कहाँ, पूरे एशिया में। फाइन, तो ये एक बात कही जा रही है। साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो ये आपका जो है MELLETS को 131 कंट्रीज़ में ग्रो किया जाता है और ये ट्रेडिशनल फूड्स भी है। अगर हम लोग पूरी तरीके से मिलाएँ तो 60 करोड़ पीपल है जो कि एशिया और अफ्रीका में मिलाकर अगर आप देखोगे तो उनका ट्रेडिशनल फूड है। जैसे हमारा ट्रेडिशन होता है ना कि जो पूर्वज ने यूज़ किया उसी को हम लोग आगे जो है यूज़ करते जाते हैं, तो उसी तरीके से MELLETS भी है कि जो उनके पूर्वज खाते आ रहे हैं उसी चीज़ को वो आगे भी खाते चल रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा भी आप देख सकते हो कि इसको सेलिब्रेट किया गया है इंटरनेशनल ईयर ऑफ MELLETS को। हम लोग भी यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं क्योंकि हमारे देश में भी MELLETS का बहुत इंपॉर्टेंट है और MELLETS को हमारे देश में भी एक लार्ज नंबर में कंज्यूम किया जाता है। The food and agriculture organisation के बारे में अगर हम लोग देखें तो इनके द्वारा भी एक ब्रीफ मैसेज दिया गया है। ये कहा गया कि ओपनिंग सेरेमनी जो इंटरनेशनल ईयर ऑफ MELLETS है ये होस्ट किया गया है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, क्योंकि इनके द्वारा एक मोमेंटम, अ, अवेयरनेस रेज किया गया है कि हाँ लोगों को पता होना चाहिए कि अगर हम लोग पूरे ईयर किसी चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं, जैसे आप देखते हो साल में किसी एक दिन को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं just to raise the awareness, लोगों को पता होना चाहिए कि वो दिन हम लोग क्यों यूज़, यूज़ कर, मतलब कि इसको क्यों सेलिब्रेट कर रहे हैं। बट अगर हम लोग पूरे साल यहाँ पे MELLETS को, अ, सेलिब्रेट कर रहे हैं तो इसका एक इंपॉर्टेंस जो है वो बड़े इम्पैक्ट में है, जो कि हमें समझना ज़रूरी है। फाइन, अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा जो सेवेंटी फिफ्थ सेशन हुई थी उसमें इंटरनेशनल ईयर ऑफ MELLETS को डिक्लेयर किया गया। ये एक अपॉर्चुनिटी उनके द्वारा माना जा रहा है कि कैसे लोगों में जो है डायरेक्ट अवेयरनेस यहाँ पे इन्हेंस करे। इससे क्या होगा, देखिए पूरी हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दिया जा रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में। जैसे कि आपको पता है कि टोटल 17 गोल है जो कि 2030 तक यहाँ पे अचीव करना है। तो अगर हम लोग 17 गोल पे ध्यान दे रहे हैं तो 17 गोल को यहाँ पे अचीव करने के लिए इतना आसान तो है नहीं, लेकिन अगर हम लोग पूरे साल यहाँ पे सेलिब्रेट करेंगे MELLETS को लेकर, तो MELLETS को अगर हम लोग यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दे रहे हैं तो इससे बहुत सारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के तहत जो गोल है ना वो यहाँ पे कवर हो रहा है। जैसे आप देखो कि यहाँ पे आ, सबसे पहले ज़ीरो हंगर है, यानी कि भूखमरी मिटाना है। साथ ही सस्टेनेबल गोल जो है वो थ्री है, गुड हेल्थ एंड वेलबींग है। गोल नंबर एट है जिसमें कि decent work and economic growth कहा जा रहा है। गोल नंबर ट्वेल्व है रिस्पॉन्सिबल कंजम्पशन एंड प्रोडक्शन है। गोल नंबर थर्टीन है क्लाइमेट एक्शन है। गोल नंबर फिफ्टीन है लाइफ ऑन अर्थ है। ओके, तो ये कहा जा रहा है। तो ये चीज़ आप समझ सकते हो कि टोटल अगर आप देखो one two three four five six, six goal है आउट ऑफ सेवनटीन, तो वो यहाँ पे MILLETS पे ही अगर हम लोग ध्यान दें तो वो अकेला यहाँ पे आपका, अ, जो है पूरा हम लोग टारगेट मीट कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखो कि क्लाइमेट एक्शन और लाइफ ऑन अर्थ जो goal number thirteen and goal number fifteen है। MILLETS को अगर हम लोग देखें तो ये क्लाइमेट रेजिलिएंट क्रॉप है। इट मीन्स कि किसी भी तरीके का अगर वेदर हो, चाहे गर्मी हो ठंड हो, ये झेल लेता है, ठीक है, क्योंकि ये आप देखो एरिड लैंड में इसकी, अ, ग्रो होती है और इसका मेंटेनेंस जो टॉलरेंस है, रेसिस्टेंट है डिजीज़ का, कि बहुत जल्दी इसमें जो है पेस्ट वगैरह नहीं लगते हैं, इसमें डिजीज़ नहीं लगते, कीड़े मकोड़े इस पौधे में नहीं लगते हैं। साथ ही साथ जो क्लाइमेट शॉक है, जैसे अचानक आप देखते हो कि फ्लड आ गया या अचानक आप देखते हो कि, अ, ड्रॉट लाइक सिचुएशन आ गई, तो वो जो क्लाइमेट शॉक है इसको भी एब्जॉर्ब कर लेता है MILLETS, जो कि हमारे देश में इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही इंक्लूडिंग और एक्सपेंडिंग, यानी कि जो प्रोडक्शन है MILLETS का नेशनल एग्रीकल्चर सिस्टम में, वो भी हम लोग देखते हैं कि किस तरीके से, अ, इसको MILLETS को ज़्यादा से ज़्यादा इफ़िशियंट हो, ज़्यादा से ज़्यादा इंक्लूसिव हो, रेजिलिएंट हो, सस्टेनेबल, अ, एग्रीकल्चर सिस्टम हो, उस पर यहाँ पे हम लोग इसको इन्हेंस कर सके, सपोर्ट कर सके for better production, better nutrition, better environment and better life. Okay, तो ओवरऑल आप लोग देख रहे हो कि अगर एक चीज़ पे यहाँ पे ध्यान दिया जा रहा है तो उससे अगर हम लोग देखें तो काफ़ी चीज़ों पे यहाँ पे अपने आप ऑटोमेटिक यहाँ पे ध्यान हो जाएगा। जैसे अगर गोल नंबर सेकंड की बात करें कि हंगर को एंड करना, देखिए एरिड एरिया में जहाँ पे ज़्यादा पानी की व्यवस्था नहीं होती है, पानी नहीं मिल पाता है, वहाँ पे आप देखो कि MILLETS जो है ना वो एक आप देखो ओनली क्रॉप है जिसको कि हार्वेस्ट किया जाता है ड्राई सीज़न में, यानी कि जो सूखा वाला सीज़न होता है जब बहुत गर्मी होती है तो उस समय अगर कुछ उपजाना है तो उस समय सिर्फ हम लोग यहाँ पे MILLETS को ही उपजा सकते हैं। और MILLETS क्या है ना कि फूड स्कारसिटीज़, जो भी भोजन की कमी होती है, दाल चावल सब्जी कुछ भी, तो उसकी कमी को पूरा कौन करता है, MILLETS ही करता है। MILLETS की अगर हम लोग बात करें तो ये बहुत ही पुअर और फर्टाइल सॉइल जो कि ड्राई लैंड कंडीशंस में है तो वहाँ पे ग्रो हो सकता है। और साथ ही अगर हम लोग देखें तो ये, अ, लैंड कवर भी करता है एरिड एरिया में, और इससे जो सॉइल डिग्रेडे-, सॉइल डिग्रेडेशन जो फर्दर हो रहा है वो भी कम होगा, और साथ ही साथ बायोडाइवर्सिटी यहाँ पे आपका, अ, सपोर्ट हो पाएगा, सस्टेनेबल रहेगा जो भी लैंड रिस्टोरेशन है। इट मीन्स हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जैसे ज़मीन है, ज़मीन को रीस्टोर करना है, क्योंकि कई बार आप देखते हो कि ऐसे हम लोग यहाँ पे कल्टीवेशन करते हैं जिससे कि जो लैंड की क्वालिटी है, जो सॉइल की क्वालिटी है वो डिग्रेड हो रही है। तो MILLETS को अगर हम लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं तो MILLETS में ये कंप्लेंट देखने को नहीं मिलेगा, फाइन। तो इसलिए MILLETS की, अ, जो प्रोडक्शन है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे फोकस किया जाता है।
देखिए sustainable development goal number three है कि गुड हेल्थ और वेलबींग है। MILLETS की बात करें तो ये गुड सोर्स है, इसमें आपको minerals, dietary fibre, antioxidants, protein ये सब एक जगह मिल जाएगा। इन सबको लेने के लिए जैसे प्रोटीन चाहिए, एंटीऑक्सीडेंट चाहिए, तो हम लोग डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे फूड को कंज्यूम करते हैं। बट इट्स गुड कि हम लोग अगर, अगर MILLETS को यहाँ पे कंज्यूम करते हैं तो हमें ये सारी चीज़ें एक जगह मिल जाती है। साथ ही आप देखो कि इसमें एक लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जो कि एक, जिनको हाई ब्लड शुगर है ना, उनके लिए एक, एक अच्छा ऑप्शन आप कह सकते हो। MILLETS जो है ये ग्लूटेन फ्री होता है और एक्सीलेंट और कॉस्ट इफेक्टिव सोर्स है आयरन का भी। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा विमेन के द्वारा भी कंज्यूम किया जाता है, क्योंकि आयरन की कमी विमेन में कम देखने को मिलती है। आयरन की कमी कम होगी तो इससे बेशक है कि हीमोग्लोबिन भी कम होगा, ठीक है। एज होल ग्रेन अगर हम लोग देखें तो हर एक वैरायटी जो MILLETS का है इसमें आपको डिफरेंट अमाउंट और टाइप्स ऑफ फाइबर देखने को मिलेगा। तो ये भी बात यहाँ पे कही जा रही है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो डाइटरी फाइबर है इसका क्या रोल है कि यहाँ पे बॉवल फंक्शन को रेगुलेट करता है, ब्लड शुगर को रेगुलेट करता है, लिपिड है, सैचुरेशंस है, तो इन सबको यहाँ पे रेगुलेट करता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल नंबर एट की अगर हम लोग बात करें तो इसमें है decent work and economic growth. जो MILLETS की प्रोडक्शन होती है और जिस तरीके से डिमांड अगर हम लोग देखें कि यहाँ पे डिक्लाइन होते जा रहा है अदर सीरियल्स के कंपैरिजन में, जैसे ज़्यादा से ज़्यादा आज के डेट में लोग यहाँ पे वीट है, मेज़ है, राइस है, ये सब कंज्यूम करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं एज़ कंपैरिजन टू MILLETS। तो यहाँ पे प्रोडक्शन जो है वो यहाँ पे कहीं ना कहीं कम होते जा रही है। तो इसलिए यहाँ पे क्या है कि आज के डेट में हम लोग को MILLETS की प्रोडक्शन जो है इसको प्रमोट करना होगा, साथ ही इसकी अपॉर्चुनिटी बढ़ानी होगी और साथ ही साथ अपॉर्चुनिटी इन्हेंस करना होगा और एडिशनल सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू जो है वो भी हम लोग क्रिएट कर सकते हैं स्मॉल होल्डर्स के लिए, या फिर जो फूड सिक्योरिटी की हम लोग बात करते हैं कि हर किसी के लिए यहाँ पे भोजन होना चाहिए खाना खाने के लिए, तो वो चीज़ें हम लोग कर सकते हैं। और अगर इतना कर लिए तो अब बेशक है कि हमारा इकोनॉमिक ग्रोथ तो बूस्ट होगा ही होगा। MILLETS की बात करूँ तो फर्स्ट प्लांट है जो कि हमारे देश में इसको डोमेस्टिकेट किया गया था सेंचुरीज अगर हम लोग देखें, और hundred of millions of peoples जो सब सहारन अफ्रीका वाले रीजन है जहाँ पे ड्राई लैंड आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे पानी की बहुत स्कारसिटीज़ है, तो वहाँ के लोग MILLETS को ही उपजाते हैं और खाते हैं। आज से नहीं, स्टार्टिंग से, जब से इस धरती पे लाइफ एग्जिस्ट कर रहा है। ओके, इसके अलावा आप लोग देख सकते हो कि बात करें अगर हम लोग यहाँ पे सस्टेनेबल कंजप्शंस एंड प्रोडक्शंस, जो कि यहाँ पे गोल नंबर ट्वेल्व है, फाइन। तो आप देखो कि मार्केट स्ट्रक्चर जो है, साथ ही ट्रांसपेरेंसी है, जिसका, जिससे कि अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि MILLETS का क्या प्राइस है, MILLETS की कितनी वॉल्यूम है, तो ये की एलिमेंट है जिससे कि हम लोग स्टेबिलिटी और जो सस्टेनेबिलिटी है उसको हम लोग इंश्योर कर पाएँगे। साथ ही ये, साथ ही साथ आप देखो ये भी इंपॉर्टेंट है कि कैसे हम लोग मिलेट ट्रेडर्स को जो है इंश्योर कर पाएँगे, जो कि स्मॉल टूल से यहाँ पे बेनिफिट मिल सके। और डिजिटलाइजेशंस भी आज के डेट में हो रहा है, जिससे कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो MILLETS की वैल्यू है ग्रेन वैल्यू चेन्स में वो भी यहाँ पे बढ़ सके। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि ancient grains for a healthy future, कि इसका हम लोग एक कनेक्शन देख लेते हैं कि पुराने समय से। तो MILLETS आप जानते हो कि इंडियन फूड बास्केट में हंड्रेड ऑफ ईयर्स से है और डीपली इनग्रेन्ड है हमारे फूड सिस्टम में, हमारे कल्चर में, इवन ट्रेडिशन में भी, ठीक है। साथ ही आप देखो कि बहुत सारे रिलीजियस टेक्स्ट है जिसमें कि मेंशन किया गया है यहाँ पे MILLETS के बारे में, और इंडियन ट्रेडिशन, इंडियन प्रैक्टिसेस का भी ये बहुत सारे पार्ट्स में आपको इसका देखने को मिलेगा कि लोग इसको कंज्यूम करते हैं। इंटरेक्शन अगर आप अपने फैमिली के कोई एल्डर पीपल से करोगे, जैसे आपके घर में दादा दादी है, नाना नानी है, उनसे अगर आप MILLETS के बारे में बात करोगे तो वो आपको पूरी कहानियाँ बताएँगे। साथ ही इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अगर हम लोग देखें तो MILLETS को यहाँ पे स्टेपल जैसा भी यूज़ किया जाता है और इससे जो है कहीं ना कहीं ग्रीन रेवोल्यूशन को भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिला है। तो ये एक होल, अ, आप देख सकते हो कि एक समरी है जो कि हम मैं यहाँ पे बताई हूँ। साथ ही आप देखो कि हम लोग जो है एक मिलेट मूवमेंट को लेकर एक लीडर है। It means कि MILLETS का हमारे देश में इतना ज़्यादा प्रोडक्शन, कंजप्शन और, अ, यहाँ पे प्रमोशन होता है कि हम लोग एक MILLETS मूवमेंट को लेकर आगे बढ़ सकते हैं, लीड कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही वाइब्रेंट जो मिलेट स्टार्टअप्स इकोसिस्टम है इंडियन, इंडिया में, वो भी अब न्यू न्यू इनोवेटिव और फंक्शनल प्रोडक्ट्स के साथ यहाँ पे आ रहे हैं। स्टार्टअप्स आप जानते हो कि न्यू न्यू आइडियाज़ के साथ जो है लोग अपनी कंपनी सेटअप कर रहे हैं, तो ये एक बेटर आपको देखने को मिलेगा। साथ ही एक्सट्रीमली यूज़फुल भी है। अगर हम लोग देखें कि इसको अगर हम लोग जैसे वीट और राइस आज की डेट में इतना पॉपुलर है, ठीक है, तो इस, इसी, इसी के जैसा अगर हम लोग इसको भी पॉपुलर बनाएँ तो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो जाएगा। कंज्यूमर अवेयरनेस की बात करें तो MILLETS जो है ये इंडियन फूड बास्केट में hundreds and hundreds of years से इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, खाया जा रहा है। साथ ही साथ अगर हम लोग MILLETS की बात करें तो MILLETS का रिलीजियस टेक्स्ट जैसे कि कृष्ण सुदामा है, आ, वो मीटिंग हुआ था श्रीमद् भगवत में, तो एक रिलीजियस टेक्स्ट है जहाँ पे ये द्वारका से रिटर्न हो रहे थे और सुदामा जो है वो सरप्राइज़ हो गए थे, यानी कि जो कृष्ण सुदामा है इनकी दोस्ती, इनकी फ्रेंडशिप के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, तो वो भी MILLETS के यहाँ पे इनका रिश्ता है, ठीक है। साथ ही आप देखो यहाँ पे ये सारे कुछ दोहे लिखे हुए हैं, तो इसको भी आप समझ लेना। एंड then अगर हम लोग देखें कि कल्चर कस्टम जो कि हमारे प्रिवलेंस और किस तरीके से हम लोग MILLETS वगैरह को यूज़ करते हैं, ये भी यहाँ पे रिफ्लेक्ट होता है। MILLETS की अगर हम लोग बात करें तो ये फास्टिंग पर्पज़ के लिए भी यूज़ होता है और कुछ विमेंस के द्वारा भी जो है सॉन्ग वगैरह गाया जाता है जब वो MILLETS को सोन करती है या फिर हार्वेस्ट टाइम में, यानी कि जब, अ, MILLETS को उगाने के टाइम में बीज वगैरह लगाया जाता है और काटने के टाइम में जब यहाँ पे लाया जाता है तो उस समय भी काफ़ी ज़्यादा सॉन्ग्स वगैरह गाए जाते हैं। और इसको एक मिरेकल फूड के जैसा भी देखा जाता है क्योंकि ये एक ऐसा ही मात्र एक फूड है जिसको कंज्यूम करने के बाद आपको सारे न्यूट्रिशंस जो है वो अपने आप मिल जाते हैं, है कि नहीं। साथ ही अगर हम लोग यहाँ पे बात करें प्रोडक्शन और प्रोसेसिंग ऑफ MILLETS का। तो हमारे जो सरकार है, गवर्नमेंट है, स्टार्टअप्स है, होटल है, शेफ है, साथ ही अगर हम लोग देखें तो जैसे जैसे इंटरनेशनल ईयर ऑफ MILLETS आ रहा है वैसे बहुत सारे लोग हैं जो कि इस मूवमेंट को ज्वाइन कर रहे हैं। तो इस मूवमेंट को और भी फास्ट रखने के लिए क्या होगा कि हम लोग को जो प्रोडक्शन साइट है उस पर ज़्यादा अटेंशन देने की ज़रूरत है। प्रोडक्शन लिमिटेड है क्योंकि MILLETS जो है वो सिर्फ कुछ सर्टेन जगह पे ही इसको प्रोडक्ट इसको प्रोड्यूस किया जाता है। साथ ही अगर इसके साथ हम लोग देखें जो प्रोसेसिंग फैसिलिटीज़ है वो भी लिमिटेड है और लास्टली अगर आप देखो कि MILLETS जो है वो सदर्न पार्ट में ही प्रेजेंट है। कुछ मेजर अगर MILLETS की बात करें जैसे फिंगर मिलेट है, पर्ल मिलेट है, सोरगम है, तो ये आज भी बहुत ईजिली अवेलेबल है क्योंकि इसकी पोस्ट हार्वेस्टिंग प्रोसेस और जो है वो बहुत आसान है। लेकिन कुछ माइनर मिलेट है जैसे कि फॉक्सटेल MILLETS है, लिटिल MILLETS है, इसको जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। यानी कि आप देखो कि आ, इसको मीन्स कंजम्पशंस के पहले भी इन इसको बहुत ज़्यादा प्रोसेस करना होता है। तो इसलिए ये कुछ जो ऐसे MILLETS हैं जो कि ईजिली अवेलेबल होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे MILLETS हैं जो कि आज के डेट में ईजिली अवेलेबल नहीं होते, ठीक है, क्योंकि इनका ट्रांसपोर्टेशन का भी इश्यूज़ है कि जहाँ से सदर्न पार्ट में अगर इसका प्रोडक्शन होता है तो इसकी ट्रांसपोर्टेशन हर जगह नहीं हो पाती है। ये सारी चीज़ों को एड्रेस करना होगा कि हाँ हमारे देश में कहाँ पे कमी है, किस चीज़ पे हम लोग को ज़्यादा फोकस देना होगा, तभी हम लोग अपने देश में सदर्न पार्ट में जैसे आज के डेट में प्रोडक्शन अच्छा होता है तो इसको हम लोग नॉर्दर्न पार्ट में भी बेटर कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी यहाँ पे प्रॉब्लम्स है ना उस पर हम लोग को ज़्यादा फोकस देना होगा। साथ ही हम लोग को यहाँ पे किसान भाई को भी इंकरेज करना होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है MILLETS को ग्रो करें क्योंकि उनको फ़ायदा मिलना चाहिए। सबसे पहले जब किसान भाई को फ़ायदा मिलेगा तभी वो यहाँ पर इसको ग्रो करेंगे। ट्रेडिशनल फार्मिंग की बात करें जो कि यहाँ पे गैंगेटिक प्लेन्स में है, तो ये भी आप देख सकते हो कि MILLETS को कैसे यूज़ किया जाता है। MILLETS को जो है वो यहाँ पे ग्रो करते हैं एज ए फर्स्ट क्रॉप, जो खरीफ सीज़न आता है ना तो फर्स्ट क्रॉप जैसे यू यहाँ पे इसको ग्रो करते हैं और फिर सिक्सटी डेज़ में इसको हार्वेस्ट किया जाता है, ठीक है। तो यही इसका प्रोसेस है। साथ ही साथ अगर हम लोग देखें वन सेकेंड, तो ये उत्तराखंड हो गया। अदर मिक्स्ड अगर क्रॉपिंग प्रैक्टिस देखें तो डिफरेंट स्टेट में चलता है जो कि डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ही यहाँ पे हार्वेस्ट किया जाता है। साथ ही अगर हम लोग देखें कि इंडिया में आप देखोगे कि बहुत सारे लीप्स हैं, यानी कि प्रोसेसिंग जो MILLETS वगैरह किया जाता है तो इसमें बहुत सारे लीप्स भी होते हैं। माइनर MILLETS जो है ना इनको हैंड पाउंड किया जाता है। अब हम लोग यहाँ पे स्पेशलाइज्ड मशीन वगैरह ला सकते हैं जिससे कि जो MILLETS होता है उनको हम लोग को खाने में, कुछ ऐसे माइनर MILLETS हैं ना जिनको खाने से पहले बहुत ज़्यादा प्रोसेस किया जाता है, तो उसके लिए एक स्पेशल मशीन लाई जाएगी जिससे कि उसको प्रोसेस किया जाए और जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको एक्सेसिबल किया जाए। ओके, उसके बाद आप देखो कि बहुत सारे स्टडीज़ किए गए जिसमें कि ये देखा जा रहा था कि कैसे हम लोग MILLETS को और ज़्यादा जो है अपने देश में फ्लरिश कर सकें। वही फॉरवर्ड में बताया जा रहा है कि जिस तरीके से हम लोग इसको सस्टेनेबल या ट्रूली मैनिफेस्ट करें, जैसे कि हम लोग इंटरनेशनल ईयर ऑफ MILLETS को हम लोग सेलिब्रेट करने की बात करें, तो हम लोग ये तभी कर सकते हैं जब हम लोग इसके जो भी प्रॉब्लम्स है उसको एड्रेस कर पाएँगे तभी। ओके, तो इसलिए हम लोग को किसान भाई को सपोर्ट करना होगा, एक ऐसा इन्वायरमेंट बनाना होगा जो कि इंडस्ट्री स्टार्ट इंडस्ट्री के लिए हो, स्टार्टअप के लिए हो। साथ ही कंज्यूमर्स में हम लोग को अवेयरनेस भी बढ़ाना होगा, तब जाकर हम लोग यहाँ पे कुछ कर सकते हैं। It means कि MILLETS का प्रोडक्शन ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं और इसको हम लोग इंटरनेशनल ईयर, ईयर ऑफ जो MILLETS है उसको हम लोग एक यूनिक अपॉर्चुनिटी जैसा सेट कर सकते हैं कि हाँ, हम लोग को ग्लोबल प्रोडक्शन बढ़ाना है, प्रोसेसिंग इंप्रूव करना है और साथ ही साथ हमारे जो इंडियन सुपर फूड का जो कंजप्शन है उसको प्रमोट करना है। तो आप लोग में से कितने लोग हैं जो कि MILLETS का कंजप्शन करते हैं, आप लोग खाते हैं या फिर आपके घर में बुजुर्ग लोग खाते हैं, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप लोग इसका कंजप्शन करते हैं तो इससे आपको क्या फ़ायदा देखने को मिलता है, ये भी चीज़ें आप हम लोग के साथ शेयर कर सकते हैं। क्योंकि देखिए अवेयरनेस सबसे बड़ी चीज़ होती है, बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ें नहीं पता होती है, तो इसलिए ये मैं चाहती हूँ कि आप लोग को भी पता हो और साथ ही साथ अगर आप लोग को पता है तो आप लोग अपनी जो एक्सपीरियंसेस है वो अपने एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं जो कि है MILLETS इन डाइट। तो देख लेते हैं कि राइट अप्रोच क्या होना चाहिए और किस तरीके से MILLETS जो है वो हमारे डाइट में इंक्लूड किया जा सकता है। तो देखिए MILLETS आज के डेट में बीच में कहीं खो सा गया था, लेकिन आज के डेट में फिर से ये फोकस में है और इस पर काफ़ी ज़्यादा काम किया जा रहा है, तभी तो हम लोग इस साल को इंटरनेशनल ईयर सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। लेकिन अगर हम लोग इसकी, अ, कल्टीवेशन पे बात करें तो फर्स्ट सेंचुरीज अगर हम लोग देखें तो इसका जो कल्टीवेशन है वो हम लोग देख चुके हैं कि एंशिएंट पीरियड से ही इसमें स्टार्ट किया गया है और इंटीग्रल पार्ट है हमारे फूड सिस्टम का और साथ ही साथ फेस्टिवल्स का भी। साइंस की बात करें तो वो भी MILLETS को जो है मेटाफॉर्स जैसे यूज़ करते थे, it means कि सोशल मैसेजेस को स्प्रेड करने के लिए। हमारी क्विजीन्स जो है वो भी आप देखो कि MILLETS को एज ए सेंट्रल फूड जैसा मानते हैं और हमारा जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस है, सॉइल है, वेदर है, वो भी काफ़ी परफेक्ट होता है जिसमें कि हम लोग एक बेटर तरीके से MILLETS को ग्रो कर पाते हैं। तो इसलिए MILLETS को कहा गया है कि एक इंटीग्रल पार्ट है हमारे कल्चर का और एक ओरिजिनल इंडियन सुपर फूड भी है, ठीक है। साथ ही अगर हम लोग देखें कि MILLETS जो है ये लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और साथ ही साथ हमारे प्लैनेट्स के लिए भी अच्छा है। MILLETS की अगर हम लोग बात करें तो ये फिर से आया है क्योंकि क्लाइमेट चेंज को देखते हुए आज के डेट में हम लोग देख रहे हैं कि, अ, ग्लोबल वार्मिंग बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ होते जा रहे हैं, ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ते जा रही है, जिसकी वजह से इसका जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो काफ़ी बैड है। तो उसको यहाँ पे टैकल करने के लिए, क्योंकि क्लाइमेट चेंज के कारण आप देखो पानी की स्कारसिटीज़ है, कहीं पे अगर हम लोग देखें तो लैंड की जो क्वालिटी है वो डिग्रेड हो रही है, इवन सॉइल की क्वालिटी डिग्रेड हो रही है। तो इन सब में, इन सारे वर्स्ट कंडीशन में एकमात्र जो क्रॉप है वो है मिलेट, जो कि यहाँ पे ग्रो हो सकता है। तो इसलिए वापस से हम लोग यहाँ पे क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए MILLETS को फिर से याद कर रहे हैं। साथ ही अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि eat millets as the as per the season, देखिए हमारा जो ट्रेडिशनल ईटिंग प्रैक्टिसेस है ना, ये एक लॉट ऑफ द फोकस यहाँ पे करता है ईटिंग फूड पे कि कैसे हम लोग सीज़न, जैसे कि हर एक सीज़न चेंज होता है, अभी विंटर सीज़न है तो इस समय हम लोग कौन सी फूड को कंज्यूम करते हैं, क्योंकि हर एक सीज़न में आप देखते हो कि वेजिटेबल्स, फ्रूट्स वो अलग-अलग मार्केट में आते हैं, तो इस हिसाब से हम लोग कंज्यूम भी करते हैं। तो इंश्योरली आप देखो कि ऐसा नहीं है कि ईजिली अवेलेबल है MILLETS इसलिए हम लोग कंज्यूम करते हैं, बट अगर हम लोग देखें तो आ, कौन सी MILLETS जो है ना वो किस सीज़न में खाना चाहिए ये अभी हम लोग देखते हैं। ये आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू को साइड रखो, अपने जो एक डे टू डे आपकी एक्टिविटीज़ है और एक हेल्दी लाइफस्टाइल है, उसके बेसिस पे मैं बता रही हूँ। बाजरा और मकई ये आपका विंटर के लिए है, तो इसको जैगरी या तो आप गुड़ के साथ या घी के साथ ज़रूर कंज्यूम करो। ज्वार जो कि बेटर होता है समर के लिए, तो इसको चटनी के साथ कंज्यूम करना चाहिए। रागी नाशनी जो कि आपका पूरे साल इसको खाया जाता है, बट स्पेशली ड्यूरिंग रेन्स, यानी कि जब रेनी सीज़न होते हैं तब इसको हम लोग कंज्यूम करते हैं। तो इसको डोसा हो गया, लड्डू हो गया, इस तरीके से कन्वर्ट करके इसको खाया जाता है। फाइन, तो ये तीनों सीज़न में आप देख सकते हो कि किस किस तरीके से हम लोग जो है यहाँ पे MILLETS को कंज्यूम कर सकते हैं। Eat millets with the right food combination. It means कि MILLETS को जो हम लोग खाते हैं ना, तो इसको इसके साथ जो कुछ और हम लोग फूड्स को कंज्यूम करते हैं तो वो उसका कॉम्बिनेशन सही होना चाहिए। तो ये जो फूड कॉम्बिनेशन है, इससे क्या होगा कि राइट इंग्रेडिएंट्स हमें जो है एक साथ मिल पाएगा, जिससे कि, अ, जो पाचन प्रक्रिया है, डाइजेशन है, न्यूट्रिएंट एसिमिलेशंस है, वो बेटर तरीके से हो सके। फाइन, तो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो देखिए यहाँ पे MILLETS खाने का एक सही तरीका है कि हम लोग यहाँ पे क्या-क्या खा रहे हैं। न्यूट्रिशन क्या-क्या हमें MILLETS से मिलता है, तो नियासिन होता है, एक टाइप ऑफ विटामिन बी है जो कि MILLETS में पाया जाता है और इसको कंज्यूम करने से एनर्जी प्रोडक्शन होती है, हमारे जो नस है वो हेल्दी रहते हैं और डाइजेस्टिव जो ट्रैक है वो हेल्दी रहता है। और साथ ही साथ इसमें मैग्नीशियम, जिंक, फाइबर भी है, जिससे कि आप देखो एक एक्सीलेंट फूड है, ब्लड शुगर रेगुलेट रहता है इससे, स्पेशली जिनको डायबिटीज़ है या फिर पीसीओडी है। फॉलिक एसिड है, जिससे कि आप देखो कि जो आयरन की कमी है वो यहाँ पे पूरी हो जाती है। साथ ही इससे स्किन हेल्थ और जो फर्टिलिटी है वो भी यहाँ पे बड़े तरीके से रहता है। मिलेट को आप देखो कि भाकरी बनाना, मिलेट भाकरी, तो ये भी एक तरीका है, ठीक है। यहाँ हम लोग नहीं जाते क्योंकि हम लोग को मास्टर शेफ नहीं बनना है। जो आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और आपके डे टू डे एक्टिविटीज़ के लिए उसे हम लोग फोकस करते हैं। Eat millet in all forms, यानी कि हम लोग इसको हर एक तरीके से खा सकते हैं, या तो खिचड़ी में खाओ, खीर में खाओ, या फिर यहाँ पे भाकरीज खाओ, लड्डूज खाओ, तो हर एक तरीके से MILLETS को यहाँ पे यूज़ किया जाता है। फाइन, अब आते हैं millet cultivation in north east India. तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में कहाँ कहाँ MILLETS, अ, जो है कल्टिवेट होता है इसे समझते हैं। अरुणाचल प्रदेश में आप देख सकते हो कि MILLETS जैसे कि फॉक्सटेल मिलेट है, अ, प्रोसो मिलेट है, फिंगर मिलेट है, पर्ल मिलेट है, ये काफ़ी ज़्यादा, अ, फ्रिक्वेंटली ग्रो होता है और वो भी झूम कल्टिवेशन, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो एक टाइप ऑफ कल्टिवेशन है which is very, uh, famous in north east India, that is jhum cultivation. Okay, यहाँ पे आप देखो variety of seasonal native foods जो है वो ट्रेडिशनल यूजेस के लिए यहाँ पे यूज़ होता है, जैसे सेरेमनीज हो गया, ओकेजन हो गया, फेस्टिवल वगैरह है। साथ ही अगर permanent kind of settled agriculture की बात करें या फिर टेरेस कल्टीवेशन, क्योंकि आप देखो पहाड़ी इलाका है नॉर्थ ईस्ट इंडिया, तो उसमें क्या है कि आपका टेरेस बना हुआ है, एक सीढ़ी नुमा आपको देखने को मिलेगा, तो इस तरीके से यहाँ पे कल्टीवेशन होती है। साथ ही अगर हम लोग बात करें झूम कल्टीवेशन जो है ये आपका वायबल सोर्स है जो कि यहाँ पे फूड प्रोवाइड करता है। फाइन, अब यहाँ पे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि MILLETS जो है वो यहाँ पे ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में ग्रो होता है और एल्टीट्यूड की ज़रूरत है, जैसे कि 2000 मीटर हाइट में जो है ये MELLETS को बेटर तरीके से ग्रो कर सकते हैं। इसके लिए जो टेम्परेचर की ज़रूरत है not more than 8 to 10 degree Celsius और मिनिमम टेम्परेचर की ज़रूरत होती है। ये जो क्रॉप होते हैं एक सर्टेन लेवल ऑफ सॉइल की जो अल्कलाइनिटी होती है उसको ये, अ, जो है टॉलरेट कर पाते हैं। और एक सॉइल की, हर एक सॉइल की टाइप्स जो है, चाहे वो बहुत ही पुअर हो या फिर बहुत ही फर्टाइल हो, हर एक तरीके का जो मिट्टी होता है ना उसमें आप MELLETS को ग्रो कर सकते हो। तो इसलिए इस तरीके से आप देखो UPSC प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। कई बार आप देखो शुगर के लिए, शुगर केन के लिए पूछा जाता है, कई बार राइस के लिए, वीट के लिए। तो इट मे बी पॉसिबल कि इस बार MELLETS के लिए दो तीन स्टेटमेंट इस तरीके से दे दे, टेम्परेचर हो गया, यहाँ पे इसकी, अ, हाइट हो गई, या फिर, अ, सीज़न हो गया, या फिर इसकी सॉइल की फर्टिलिटी हो गई। तो इस तरीके से दो तीन स्टेटमेंट देकर पूछा जा सकता है कि ये किसके बारे में बात हो रही है, कौन सी फूड क्रॉप के बारे में बात हो रही है। फाइन, तो ये आप लोग समझो कि UPSC प्रीलिम्स में क्वेश्चन बनते कैसे हैं और कहाँ से आते हैं। ओके, साथ ही साथ आप देखो calcium, iron, protein, fibre, other minerals, ये सब कुछ MELLETS में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। साथ ही अगर हम लोग देखें कि यहाँ पे ग्लूटेन का जो एब्सेंस होता है, इसमें ग्लूटेन नहीं पाया जाता, तो इसलिए MELLETS को पचाना बहुत आसान होता है। ठीक है, और डायबिटिक पेशेंट के लिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। मोस्ट न्यूट्रिएंट, अ, डेंस सीरियल्स है। और ये आप देखो कि हड्डियों का जो हेल्थ होता है, बोन हेल्थ को ये मेंटेन रखता है, ब्लड को-, कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, एनीमिया को रेगुलेट करता है और वेट वगैरह जो है ये कंट्रोल में रखता है। Okay, importance of organic agriculture अगर हम लोग MELLETS में देखें, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर, ऑर्गेनिक खेती जो कि आप देखते ही हो कि काफ़ी ज़्यादा ये शानदार होता है, क्योंकि इसमें आप देखो कि एक तो इसमें फर्टिलाइज़र का ज़्यादा यूज़ नहीं होता है और बाकी ये क्लाइमेट रेजिलिएंट भी होते हैं। ठीक है, अ, इंडियन एग्रीकल्चर इंडस्ट्री की अगर हम लोग बात करें तो आज के डेट में, अ, नाइनटीन सिक्सटीज़ में ये ग्रीन रेवोल्यूशन में इंटर हुआ और साथ ही साथ हाई यील्डिंग वीट, अ, वीट और राइस वैरायटीज़ जो है अडॉप्ट किया गया और एग्रीकल्चर टेक्निक्स जो है वो भी यहाँ पे अडॉप्ट किए गए। फाइन, इसके अलावा हम लोग देखें कि कंट्रीज़ की जो रिवर्स है, वाटरवेज है, ये भी आप देखो कि डिवास्टेटेड है by relentless cultivations of cereals, यानी कि आप देखो जितने भी क्रॉप्स वगैरह को अब आज के डेट में कल्टीवेट किया जाता है तो इसमें से हमारे देश में वीट और राइस की कल्टीवेशन सबसे ज़्यादा होती है, जिससे कि हम लोग ये देख पाते हैं कि, अ, इससे वाटर का जो यूजेस है और वाटर जो स्कार्सिटीज़ है वो बढ़ते जा रहा है। ठीक है, पानी की कमी बढ़ते जा रही है, इसलिए बहुत सारे रिवर्स भी जो है वो बर्बाद हो रहे हैं, क्योंकि रिवर्स का पानी, वाटरवेज का पानी जो है खींच खींच के वाटर, अ, पंप से ये इरिगेशन के लिए यूज़ होता है। ओके, तो नंबर ऑफ़ रिवर्स है जो कि आज के डेट में कंटामिनेट हो गए हैं, क्योंकि वाटर जो है किसी और पर्पज़ के लिए हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। ऐसा पानी ख़राब हो चुका है आज के डेट में कि हम लोग किसी और पर्पज़ के लिए उसको यूज़ ही नहीं कर सकते, तो ये एक प्रॉब्लम है। साथ ही अगर न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट देखें ऑर्गेनिक मिलेट कल्टीवेशन में, तो MELLETS में क्या है ना कि केमिकल फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। साथ ही आप देखो ड्राई कंडीशन में जितना ज़्यादा सूखा कंडीशन है, बिना किसी केमिकल फर्टिलाइज़र के ये बेटर तरीके से ग्रो करता है। बहुत सारे जो फार्मर्स हैं ना, इसको फार्म यार्ड में ही ग्रो करते हैं, अपना जो मैन्योर वगैरह होता है नॉर्मल उसको देखें। साथ ही आप देखो कि यहाँ पे।
जो प्रोसो मिलेट कल्टीवेशन है ईस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट में, तो इस तरीके से आप देखो कि मिलेट कल्टीवेशन होता है, अरुणाचल प्रदेश की बात बताई जा रही है, ठीक है। साथ ही अगर हम लोग देखें शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो कि MELLETS का है हिल्स में, ट्राइबल एरियाज में। सो शिफ्टिंग कल्टीवेशन आपने जोग्राफी में पढ़ा होगा, जिसे हम लोग स्लैश एंड बर्न करते हैं, कहते हैं। देखिए ये एक पूरा एग्रीकल्चर है, खेती वाला लैंड है, ठीक है। इसको चार भाग में बांट दो। मान लो कि गर्मी के सीज़न में यहाँ पे MELLETS को उगाया गया, ठीक है, और जब ये इसका हार्वेस्टिंग हो गया तो इस लैंड में जो भी शेष बचे रह जाते हैं बाई प्रोडक्ट, उसको जला दो और जला के इस लैंड को थोड़े दिन के लिए छोड़ दो, कुछ महीने के लिए। नेक्स्ट सीज़न में यहाँ पे MELLETS का जो है कल्टीवेशन करो इस लैंड में, फिर सेम इसको हार्वेस्ट करने के बाद, uh, keep this land as, uh, as it is, और इसमें जो भी बाई प्रोडक्ट्स है उसको बर्न कर दिया जाता है, देन ये शिफ्ट हो जाते हैं यहाँ। तो इस तरीके से क्या है कि स्लैश एंड बर्न, यानी कि जहाँ जहाँ लैंड में आपका जो कल्टीवेशन हुआ उसको स्लैश करो, बर्न करो, ठीक है, इस तरीके से चलते रहता है। तो ये होता है शिफ्टिंग कल्टीवेशन और ये अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया में काफ़ी फेमस है। ये जो फार्मिंग अप्रोच है ना, इससे आप देखो कि दो या थ्री जो एनुअल क्रॉप्स है उसकी प्रोडक्शन हो जाती है और साथ ही साथ इससे जो है सॉइल फर्टिलिटी भी मेंटेन रहता है। एक साइकिल है जो कि चलते रहता है, जिससे कि आप देखो एक अच्छा खासा ग्रोथ जो है वो हमें देखने को मिलता है। देखिए ये कितनी खूबसूरत यहाँ पे आपका व्यू है। तो इस तरीके से जो है आपका टेरेस फार्मिंग भी कह सकते हो, इस तरीके से चलते रहता है, काफ़ी खूबसूरत होता है वहाँ। कभी आप नॉर्थ ईस्ट में गए होंगे तो देखे होंगे, नहीं गए हो तो कभी ज़रूर जाना और घूम के आना, ठीक है, बहुत ही बेटर होता है, बहुत ही खूबसूरत। अब देखिए application of organic matter to the soil, manure वगैरह है, ग्रीन मैन्योर है, क्रॉप रोटेशन वगैरह है कि, अ, एक, एक ही क्रॉप नहीं, एक लैंड में आप देखो कि हर एक सीज़न में दूसरे दूसरे क्रॉप को यहाँ पे उगाया जाता है। कंजप्शन हैबिट अगर हम लोग MELLETS का देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अरुणाचल प्रदेश में, अ, मोनपा ट्राइब है। मोनपा ट्राइब जो है ये जैन, जैन एक डिश होता होगा, MELLETS फ्लेवर हो, उसको कंज्यूम करते हैं। अपोंग की बात करें तो अपोंग और मडुआ, अपोंग जो है ये दो पॉपुलर बेवरेजेस है जो कि अरुणाचल प्रदेश में बनता है राइस और MELLETS को मिलाकर। तो इस तरीके से अपोंग वगैरह में इतना ज़्यादा आपको जो है डेप्थ में नहीं जाना है, ठीक है। साथ ही आप देखते हैं, देखिए मेनली हम लोग नॉर्थ ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश के ही बारे में बात की जहाँ पे MELLETS की खेती बहुत ज़्यादा होती है। फाइन। इंडियाज़ वेल्थ की बात करें मिलेट फॉर हेल्थ, तो देखते हैं अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा क्या-क्या यहाँ पे इनिशिएटिव लिया गया है। सबसे पहले तो 2018 में ही हम लोग इसको नेशनल ईयर ऑफ MELLETS जो है वो डिक्लेयर कर दिए, जिससे कि हेल्थ बेनिफिट के बारे में लोगों को पता चले और मिलेट प्रोडक्शन पे भी लोग इस पर ध्यान दें, ठीक है। इसको देखते हुए हम लोग यहाँ पे पोषण अभियान चलाते हैं, क्योंकि हम लोग अपने यहाँ की जो बच्चे बच्चियाँ हैं, जो प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग वीमेन हैं, उन सब के, अ, पोषण का हम लोग ध्यान रखते हैं, उनके न्यूट्रिशन का ध्यान रखते हैं, तो उसके लिए पोषण अभियान हमारे देश में चलाया जा रहा है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम लोग बात करें देखिए major millet, minor millet, millets और स्यूडो। देखिए MILLETS पहले समझते कि है क्या। मिलेट को हम लोग मोटा अनाज कहते हैं हिंदी में। पहले लोग आप देखोगे कि आज भी आप विलेज एरिया में जाओगे तो वहाँ पे मोटा अनाज से समझ आते हैं। एक कलेक्टिव ग्रुप है जिसमें कि स्मॉल सीडेड एनुअल ग्रासेस होते हैं, छोटे छोटे ग्रास होंगे जो कि ग्रेन क्रॉप्स में इसको उगाया जाता है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें इंडस वैली सिविलाइजेशन जो कि सबसे बड़ी, सबसे पहली सभ्यता थी, उस समय लोग जो है ये मोटा अनाज को कंज्यूम करते थे। साथ ही ये ग्रो करते थे। ऑलमोस्ट आप देखो आज के भी डेट में 131 कंट्रीज़ में इसको उगाया जाता है और 51, 59 करोड़ पीपल्स जो है एशिया एंड अफ्रीका में ही सिर्फ इसको कंज्यूम करते हैं। इंडिया में अगर हम लोग देखें तो MILLETS को तीन तरीके से डिवाइड किया गया, major, minor and pseudo. Major में अगर देखें तो ज्वार है, बाजरा है, फिंगर MILLETS है जिसे रागी कहते हैं। माइनर MILLETS की बात करें तो फॉक्सटेल MILLETS है, साथ ही कोडो MILLETS है, लिटिल MILLETS है। सूडो MILLETS में बात करें तो बकवीट है, कुट्टू कहते हैं, एंड यहाँ पे अमररथ चलाओ, यहाँ पे चौलाई भी कहते हैं। ओके, टॉप फाइव स्टेट्स देखते हैं जो कि यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं MILLETS, तो ये दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहले राजस्थान, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश एंड हरियाणा, ये पाँच स्टेट है। अब समझते हैं कि क्यों, क्या इंपॉर्टेंस है MILLETS का। सबसे पहले तो क्लाइमेट फ्रेंडली है, जैसे कि आपने देखा कि ये ड्राई टेम्परेचर हो, वेट टेम्परेचर हो, वहाँ पे हर एक जगह आप देखो कि इसको उगाया जा सकता है, फाइन। तो यहाँ पे क्लाइमेट फ्रेंडली क्रॉप है। उसके अलावा अगर हम लोग देखें ये वायबल ऑप्शन होता है स्मॉल फार्मर्स के लिए। जो छोटे किसान होते हैं उनके लिए यहाँ पे आप समझो कि उनके पास ज़्यादा इन्वेस्टमेंट का नहीं रहता है ऑप्शन और उनके पास ज़्यादा पैसे नहीं होते, तो कम खर्च में भी वो MILLETS का प्रोडक्शन करते हैं जिससे कि उनको फ़ायदा होता है। हाई इन न्यूट्रिशन और हेल्थ बेनिफिट है। MILLETS की बात करें तो इसमें आप देखो न्यूट्रिशन जो है भर भर के हैं। यहाँ पे good source of calcium, zinc, magnesium, phosphorus, copper, vitamin, iron, carbohydrate, antioxidants, ये सब यहाँ पे भर भर के मिलते हैं। ग्लूटेन फ्री है और इसको जो है गुड फॉर सेलेक्ट, जो सेलियक पेशेंट्स होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इसको अच्छा माना जाता है। साथ ही आप माल न्यूट्रिशन जो कि कुपोषण का शिकार है हमारे देश में बच्चे गरीबी के कारण, तो वो भी यहाँ पे दूर होता है इससे। इकोनॉमिक एंड फूड सिक्योरिटी की बात करें तो एक बार आप देखो कि यहाँ पे पुअर मैन्स गुड ग्रेन ये कहा जाता है MILLETS को। तो MILLETS जो है काफ़ी सस्ता भी होता है, इसको आप अगर दूसरे फूड ग्रेन्स के कंपैरिजन में देखोगे तो ये काफ़ी सस्ता अवेलेबल होता है। तो एक इकोनॉमिक अफोर्डेबल है, लोग इसको कंज्यूम कर सकते हैं और इजीली जो है यहाँ पे खा भी सकते हैं, ठीक है। MILLETS as a part of food basket, government of India जो है एक यहाँ पे आप देखो कि इनके द्वारा काफ़ी ज़्यादा इनिशिएटिव लिया गया है कि कैसे MILLETS को एक फूड बास्केट में इंक्लूड करें सारे घरों में। पोषण अभियान लाया गया। पोषण अभियान आप देखो 2021 में 2.0 है, जिसमें कि बात किया गया है कि माल न्यूट्रिशन को यहाँ पे टैकल किया जाएगा और जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, क्योंकि MILLETS में से जो है आप देखो ट्रेडिशनल नॉलेज छिपा है, आ, हमारे जो पूर्वज है वो इसको इस्तेमाल करते आ रहे हैं, तो इसके बारे में लोगों को पता होना चाहिए। पोषण अभियान स्कीम में आप हर साल देखो सितंबर को सेलिब्रेट किया जा रहा है राष्ट्रीय पोषण माह, ठीक है, और नेशनल न्यूट्रिशन मंथ। जो ministry of women and child development है, इनके द्वारा फर्दर इंकरेज किया गया है सारे स्टेट और यूनियन टेरिटरीज़ को कि आप MILLETS को यहाँ पे एक रेसिपी जैसा यहाँ पे इंक्लूड करें और जो न्यूट्रिशनल क्वालिटीज़ हैं उसको भी यहाँ पे बढ़ाएं। साथ ही आंगनवाड़ी सर्विसेज जो है, जिसमें कि छोटे बच्चे को यहाँ पे भोजन दिया जाता है, बढ़ाया जाता है, उसमें भी MILLETS को इंक्लूड किया गया है, जिससे कि जो छोटे बच्चे हैं अगर वो कम भी खाते हैं तो ऐसा खाए जिससे कि उनके बॉडी में जो न्यूट्रिशंस में प्रोटीन विटामिन की कमी है वो पूरा हो जाए, है कि नहीं। एक बैलेंस डाइट जैसा इसको देखा जाता है, जो कि लो कॉस्ट न्यूट्रिशन फूड जैसे ये अवेलेबल भी है। अब देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन से इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। तो देखिए एक रफ्तार लाया गया था, रफ्तार में भी है कि यहाँ पे 66 स्टार्टअप्स है जिसमें कि ये डिस्पर्स किया गया है, ठीक है। और food safety and standard authority of India है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अवेयरनेस यहाँ पे हेल्थ बेनिफिट को लेकर फैलाते रहते हैं। और इनका कहना है कि यहाँ पे जो MILLETS है वो मिरेकल क्रॉप है, ठीक है, एक जादुई यहाँ पे क्रॉप आप कह सकते हो, जिसको कंज्यूम करने से काफ़ी ज़्यादा जो परेशानियाँ हैं सब कुछ यहाँ पे ख़त्म होते रहता है, ठीक है। अब देखते हैं health benefits for lifestyle disease. बहुत सारे ऐसे डिजीज़ है जो कि MILLETS को कंज्यूम करने के बाद आपका यहाँ पे कम हो जाएगा। तो ये चीज़ें हम लोग देखते हैं। देखिए MILLETS, MILLETS में अगर हम लोग देखें तो डाइटरी फाइबर है। इससे क्या होता है कि जो जीआई है फूड का वो यहाँ पे कम होता है। एक आप देखो यहाँ पे शॉर्ट चेन जो फैटी एसिड्स है ये यहाँ पे आपका प्रोड्यूस होता है और इन्फ्लेमेशन वगैरह जो होती है ना वो यहाँ पे आपका रिड्यूस हो जाता है। प्रोटीन की बात करें तो इसमें ग्लूटेन नहीं है, तो इसलिए ये डायबिटिक पेशेंट के लिए बेटर है और इसमें एमिनो एसिड्स बहुत ही ज़्यादा है। लिपिड की बात करें तो good source of unsaturated fatty acid है, ज़्यादा आपके बॉडी में एसिड वगैरह नहीं बनेगा। मिनरल्स और विटामिन्स की बात करूँ तो यहाँ पे कैल्शियम, आयरन, जिंक डेफिशिएंसी जो है उसको कॉम्बैट करने में यूज़फुल है। साथ ही यहाँ पे इंपॉर्टेंट सोर्स भी है बी कॉम्प्लेक्स विटामिन्स का और विटामिन ई का। और उसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे फेनोलिक एसिड है, फ्लेवोनॉइड्स है, टेनिन्स है, तो ये सब कुछ इसमें पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स वगैरह है। साथ ही आप देखो काफ़ी ज़्यादा हाई यहाँ पे चांसेस होता है कि कैंसर अगर किसी को है तो उस पेशेंट को MILLETS खिलाओ, डायबिटिक पेशेंट है तो उनको MILLETS खिलाओ, कार्डियोवास्कुलर यानी कि हार्ट से रिलेटेड कोई डिजीज़ है तो वो भी MILLETS का कंज्यूम करे, नस से रिलेटेड न्यूरो से रिलेटेड कोई डिजीज़ है तो वो भी यहाँ पे MILLETS का कंज्यूम कर सकते हैं। इवन आप देखो कि गैस्ट्रो इंटेस्टिनल डिसऑर्डर है, इसमें भी काफ़ी यूज़फुल है और एंटी ओबेसिटी जो है प्रॉपर्टी है। It means कि मोटापा है तो वेट गेन हो चुका है तो उसको भी कम करने में MILLETS जो है काफ़ी हेल्पफुल रोल प्ले करता है। ओके, बेनिफिट्स क्या है अगर हम लोग देखें तो डायबिटिक के लिए है, हार्ट डिसऑर्डर के लिए हमने देखने को मिलता है। साथ ही MILLETS का जो इम्पैक्ट है वो कैंसर पेशेंट में भी काफ़ी हद तक देखने को मिला है। आफ्टर वेरियस रिसर्च जो है ये चीज़ें पता चला है। साथ ही ब्रेन डिसऑर्डर भी है तो इसका MILLETS का जो इम्पैक्ट है ये भी हमें इस पर बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। ओके, तो धीरे धीरे हम लोग देखते जा रहे हैं। यहाँ पे एक और देख लेते हैं कि millets for pregnant and lactating women. जो मिलेट बेस्ड फूड है ना, इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें न्यूट्रिशन स्टेटस में भी देखने को मिला है। आफ्टर वेरियस रिसर्च जो है ये पता चला कि जो प्रेग्नेंट वीमेन है उनके ऊपर भी जो न्यूट्रिशन स्टेटस है वो मिलेट का बहुत ज़्यादा है। ये रिकमेंड किया जाता है कि MILLETS जो है उसको जो भी प्रेग्नेंट वीमेन है उनके डाइट में इंक्लूड किया जाए सप्लीमेंट्री फूड जैसा। तो प्रेगनेंसी भी आप जानते हो कि एक ऐसा साइकोलॉजिकल कंडीशन है जिसमें कि न्यूट्रिएंट का डिमांड अपने आप बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पे बच्चे जो होते हैं फिटस का ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। तो इसलिए MILLETS जो है एक group of cereal food grains है जिसमें कि आपका सारा कुछ इंक्लूड होता है, ठीक है। एक ही चीज़ यहाँ पे बार बार रिपीट होती है तो उसको मैं यहाँ पे रिपीट नहीं करूँगी। देखिए मिशन पोषण है, यहाँ पे एक इंडिया का फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसमें कि न्यूट्रिशनल जो आउटकम्स है बच्चे के लिए, एडोलेसेंट के लिए, प्रेग्नेंट वीमेन के लिए, लैक्टेटिंग मदर के लिए, ये सब कुछ को यहाँ पे इन्हेंस करना है। फाइन। एक एक यहाँ पे मिलेट क्रॉप दिया गया है, लोकल नाम क्या है और किस किस राज्य में इसको कल्टीवेट किया गया है वो पता है। आप अपने राज्य को यहाँ पे देखिए कि आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं और वहाँ पे कौन से मिलेट क्रॉप है और लोकल नाम क्या है MILLETS का, ये चीज़ें आपको यहाँ से पता होना चाहिए, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में आप बताओ कि आप किस स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, तो वहाँ पे किस टाइप की मिलेट क्रॉप आपका जो है कल्टीवेट होता है और उसका लोकल नाम क्या है। फाइन, इससे पता चल पाएगा कि आपके एरिया में कौन-कौन से टाइप ऑफ MILLETS मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो ये चीज़ें देख सकते हैं, फिंगर MILLETS कैसा दिखता है, इस तरीके का है। फॉक्सटेल MILLETS ऐसा है, ठीक है, कॉर्न जैसा लग रहा है। लिटिल MILLETS है, कोडो MILLETS है, प्रोसो MILLETS है एंड शोरगम MILLETS है। तो ये सब MILLETS का टाइप है, ठीक है। लिटिल मिलेट खिचड़ी, मिलेट की खिचड़ी भी बनती है, इंग्रेडिएंट वगैरह भी बताया गया है, काफ़ी बेटर, ठीक है। स्टार्टअप्स मेकिंग MILLETS पॉपुलर, ठीक है। बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं जो कि आज के डेट में आप देखते हो कि कोर्स ग्रेन को ज़्यादा स्मूदर, क्वाइट लिटरली ये बनाया जा रहा है और इनोवेटिव प्रोडक्ट्स लाए जा रहे हैं और MILLETS को पूरे कंट्री में पॉपुलराइज़ किया जा रहा है और जितनी भी हेल्थ अवेयरनेस है MILLETS से रिलेटेड उसको बढ़ाया जा रहा है। ईजी अवेलेबल करने की बात की जा रही है कि प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन अवेलेबल करें और साथ ही कंज्यूमर फ्रेंडली प्रिपरेशन इसको रखें। ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको जो है जब उनके पास ईजिली अवेलेबल होगा, नियर बाई मार्केट में अवेलेबल होगा, तभी लोग इसको कंज्यूम करने में और यहाँ पे फ्री फील करेंगे। फाइन। उसके अलावा आप देख सकते हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भी millet startup innovation challenge last year start किया गया था और ये इनिशिएटिव है जिसमें कि जो यंग माइंड्स है उनको इंकरेज की जाती है कि आप न्यू न्यू टेक्निकल और जो बिजनेस सॉल्यूशन है वो लेकर आओ। It means कि आज के डेट में आप देखो कि इंडिया में लोगों में क्या प्रॉब्लम है कि वो MILLETS को कंज्यूम नहीं करना चाहते, उस चीज़ को दूर करो, काउंसिल करो, है कि नहीं। तो इसके लिए स्टार्टअप्स लाया गया था।
अब नेक्स्ट एक यहाँ पे आंकड़ा देख लीजिए, ग्राफ देख लीजिए कि मिलेट प्रोडक्शन इंडिया में कितना हो रहा है। देखिए 1950 से बताया जा रहा है 2021 तक का, और यहाँ पे प्रोडक्शन है लाख टर्म्स में ये बताया जा रहा है। तो आप देखो ups and downs, ups and downs ये वेव लगा रहा, लगा हुआ है। ऐसा नहीं है कि हमेशा से इसको बेनिफिट मिला है या फिर प्रोडक्शन हमारे देश में बहुत कम हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा ups and downs, ups and downs यहाँ पे लगा हुआ है। ओके, तो इस तरीके से थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये पूरी ड्रास्टिकली इन्हेंस नहीं हुआ या ड्रास्टिकली डाउन नहीं हुआ है, अप डाउन अप डाउन यहाँ पे लगा रहा है हमारे देश में। तो अब इस पर बहुत ज़्यादा कोशिश किया जा रहा है कि कैसे हम लोग इसके प्रोडक्शन को बढ़ाएं, इसके कंजप्शन को बढ़ाएं, साथ ही हेल्थ अवेयरनेस को बढ़ाएं और जनरल अवेयरनेस भी यहाँ पे बढ़ाएं लोगों में। Okay, so guys this is all about millets. I hope you like this lesson and काफ़ी तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से गेन हुआ होगा। देखिए योजना पढ़ने का एकमात्र यहाँ पे आपको एक फ़ायदा मिलेगा कि ये योजना में रॉ डेटाज होते हैं which you can easily include in your answer writing program. इससे आपको जो है practice, sorry not program, program हमारा चल रहा है जिसमें आप लोग ज्वाइन करके डेली बेसिस पे आंसर लिख सकते हो। तो आंसर राइटिंग जो प्रैक्टिस करते हो उसमें आप लोग ईजिली यहाँ पे जो भी डेटा वगैरह आपको मिल रहा है उसको इंक्लूड कर सकते हो। साथ ही इससे डायरेक्टली आपको जो है प्रीलिम्स से क्वेश्चन मिलेंगे, शायद चाहे वो STATE_PCS की दो या फिर आप UPSC प्रीलिम्स की दो। और आज की डेट में आप देखो कि ये इंटरनेशनल ईयर बन चुका है, सो दैट्स वाई, और हमारी ये ट्रेडिशन है, हमारी ये क्विजीन है, बहुत पुरानी क्विजीन है, so that's why millet is very important for us. Okay, so health benefit भी है और साथ ही साथ ये तो YOJANA MAGAZINE आप हर मंथ एक बार ज़रूर गो थ्रू हो लो। और ऐसा नहीं कि वर्ड टू वर्ड और पेज टू पेज कवर करना ज़रूरी है, but which topic is important for your exam point of view और your healthy lifestyle, for your healthy lifestyle that is important. Okay, so चलिए आज के लिए बस इतनी ही रखते हैं। हमारी योजना मंथ की जो, अ, जनवरी मंथ की जो योजना है वो कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट हम लोग, अ, डेली बेसिस पे जो विज़न है इसकी करंट अफेयर्स डिस्कस करते हैं, उसको हम लोग कंटिन्यू रखेंगे। ओके, सो गाइस आज के लिए बस इतनी ही। अगर आपको ये लेसन अच्छी लगती है तो आप लोग हमारे साथ कंटिन्यू कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली बेसिस पे यहाँ पे लेसन देख सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट, कोई सजेशन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। मिलती हूँ कल इसी टाइम पे, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.